राम डाम आज हम विश्णु सहस्रे नाम के श्लोक सित्यासी का उच्छारन और हिंदी अर्थ दिखेंगे पहला चरन मामी आमिक्स करने मनो जमी आमिक्स करते वे मनो ज व पूरे के साथ आदा से वस ती की मात्रा बड़ी लंबा खीचने और थ के उपर आदा रहे तीर्थ कमी आमिक्स क्या करो तीर्थ करो पहला चरन रिपेट मनो जव तीर्थ करो दूसरा चरन व मी आमिक्स करेंगे वसु रेता फिर व मी आमिक्स करेंगे वसु प्र प्रकार्थ पाधा रपूरा पी आर ए दमी आमिक्स करेंगे प्रदः अ की मात्रा इसलिए विसर्ग को पढ़ेंगे हा वसु प्रदः दूसर जो वसु शब्द उसको खीचना नहीं है वसु ऐसे नहीं करना पहला और दूसरा चरण रिपीट मनो जवस्तीर ठकरो वसु रेता वसु प्रदह तीसरा चरण वसु वो ही सेम शब्द व में अमिक्स करते वे सु के साथ पढ़ना है वसु प्र जिसको आपने दूसरे चरण में देख लिया है प्र यानी पाधा रपूरा प्रदो वसु देवो तीसा चरण रिपीट वसु प्रदो वासु देवो चौता चरण व पूरे के साथ व में अमिक्स करना है व सु के साथ आधार वसु फिर है वसु मामी अमिक्स करना है वसु मना हवी हमी अमिक्स करते वे हवी व के साथ पढ़ना है हवी इकी मातरा इसले विसर को पढ़ना है ही हवी ही चौता चरण रिपीट वसु वसु मना हवी ही तीसरा और चौता चरण साथ में वसु प्रदो वासु देवो पूरे श्लोक का उच्चारण एक बार साथ में मनो जवस्तीर थकरो वसुरीता वसु प्रदः वसु प्रदो वासु दीवो वसर वसु मना वीः एक बार वापस श्लूप का अर्थ देखता है व की बाद आदा सर जो है वो व की बाद का विसर्ग हटने पर आएगा तो मनो जवह यानि मन की भाती जो वेग वाले हैं तीर्थ करह यानि जो समस्त विद्याओं की रचेता और उपदेश करता है वसूरीता यानि जो हिरन्य में पुरुष है मतलब जो ब्रह्माजी हैं जिन्नों प्रथम पुरुष हैं जो शिष्टी का बीज है मतलब शिष्टी जिनसे निर्माणू ये खुद भगवान ही ब्रह्माजी के रूप में हिरन्य में पुरुष बन कर इस शिष्टी का निर्माण करते हैं तो ऐसे सुवण वीर्य वसू प्रदह यानि प्रचुर धन प्रदान करने वाले वसू प्रदह हो गया वसू प्रदो यानि अपने भक्तों को मुक्षरूप महान धन देने वाले वासुदेवः वसुदेवजी के पुत्र श्री कृष्ण वसुर इसमें वसुर का आधर जो है वो वसु का सूप के बाद का जो विसर्ग होटने पर आएगा तो वसुहु यानि सबके अंतकरन में निवास करनी वाले और उसके बाद में आधर है तो विसर्ग के कारण हो गया वसुमना वसुमनह यानी हो गया समान भाव से सब में निवास करनी की शक्ती से युक्त मन वाले हवी ही यग्य में हवन किये जाने योग्य हवी ही स्वरो या भगवान विश्णों के 690 नाम से 690 में नाम पूरे होते हैं एक बार पूरेश लोग का अर्थ वापस मन की भाती वेगवाले समस्त विद्याओं के रचेता और उपदेश करता हिरने में पूरुष जिनका सुवर्ण में वीर्य हैं प्रचुर धन प्रदान करनी वाले अपने भक्तों को मुक्ष रूप महान धन देने वाले वसुदेव पुत्र श्री कृष्ण सबके अंतकरन में निवास करनी वाले समान भाव से सब में निवास करनी की शक्ती से युक्त मन वाले और यग्य में हवन किये जाने योग्य हवी ही स्वरू अविनाशी सहज सुखराशी ही नात ही मेरे नात मैं आपको बूलू नहीं नारें नारें झाले